नमस्कार विद्ध्यार्थी मित्रो श्री युवा डिजिटल क्लास भावनगर्मा आप सर्वे विद्ध्यार्थी मित्रों नुँ स्वागत छे मित्रो आजे आपने मिला छिए सूरत महानगर पाली का द्वारा जे ग्यार सोने छत्रीस चेटली जिग्याव उपर भरती थनार छे तो ये भरती ना अने एमाई ते 26 तारिख आउती 26 वे जे MPSWU नुँ पेपर छे तो आ पेपर ना एक महत्वना टोपिक महत्वना नहीं पन अती महत्वना टोपिक कानके हेल्थ पूशे परसे जिक्या जिक्या पूशे तो येमा अपने ये टोपिक आजे आपने भणवाना छिए मित्रो ए टोपिक ना प्रश्णों सौथी वधू पूशा आता वोई एले के खुबस दिपमा पूछवा मा आउत अजना लेक्चर मा आपने कवर करी लेशू ए सुरत महानगरपाली का सुरत म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन SMC ना होई सुरत नो इतियाज होई सुरत नी भुगोड होई क्या सुरत नो सांस्कृतिक वार्श होई तो आवी तमामे तमाम बाबतों ने मित्रो आपने आजना ल अजना लेक्चर मा थी मल से तो मित्रो शरू करवोशे सुरत म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन एनी भरती प्रक्रियानो महत्वनो टोपिक एमा जिल्लाओ अने ए जिल्लाओ माँ पन सुरत जिल्लो कईो जिल्लो शरूवाज करवोशे मित्रो सुरत जिल्लो तो सुरत जिल्ला मुरत की थी कि आते शाद तुझ हाल सुरत सौनानी मुरत थया पूरा बे हाल सुरत तुझ रडती सुरत तो आ विधान हतु मित्रो कवी नर्मदनु अर्वाची नोमा अध्य तरीके आपने जेने ओलखिया छे एवा कवी नर्मदा शंकर लाल शंकर दवेनु अने आज वियक्ति है गई 21 फेबरु आ रही है क्यारे मित्रो एकवीश मी फेबरु आ रही है मने कईो दिवस मने विए मात्रु भाषा दिवस तो आ मात्रु भाषा माटे कवी नर्मदेश हू किदू क्यवाई मने फापडू अंग्रेजी न आवडवानों अपसोस न थी पन मने कड़कडाट गुजराती आवडवानों गरवशे तो एवाज कवी नर्मदे सुरत ने शोकिदू सोनानी मूरत तो एवा मित्रो अती महत्वना अने खुब सरस्मजाना जिल्ला एवा सुरत जिल्ला विशेनों आजना अवलेक्चर मा आपने अभ्यास करीशू अने गुजरात नों तो आपने कई शकाई के सव थी वधू विकस्तो जिल्लों शे इवन मित्रो स्वच्छता सर्वेक्षनमा मित्रो जने बिजो नंबर मिलो शे द्वितिय क्रमांक प्राप्त थायो शे इवा सुरत जिल्ला विशेनी मित्रो सव प्रथम आपने वाद करवीशे सुरत जिल्ला नी बेजिक महीती सामन्य महीती विशू त्यार बाद मित्रो आपने सुरत जिल्ला ना इतियास मा प्रवेश करीशू तो के शू से भाई सुरत जिल्ला नी सामन्य महीती तो के सुरत के भाई सुरत नी स्थापना क् स्थापना क्यारे थई तो के सूरत नी जिल्ला तरीके स्थापना थई अतिमित्रो पेली मे ओग्णीशो शैंथना दिवस पेली में उगणीशो 70 ना दिवस है कि गुजरात राज्यनी स्थापना आ दिवस कही हो शे तो कि गुजरात राज्यनों स्थापना दिवस गुजरात नो स्थापना दिवस तो कि गुजरात ना स्थापना दिवस है कूल केतला जिल्ला हो हता मित्रो तो के गुजरात राज्यनी स्थापना समये कुल केतला जिल्ला हता सत्तर जिल्ला हता तालू का केतला हता तो के तालू का एक सो पंचाशी तालू का हता तो के आज ये सत्तर जिल्ला हता मित्रो ये पई कीनो एक जिल्लो कयो हतो सूरत जिल्लो हतो कईयो हतो भाई सूरत जिल्लो हतो तो के स्थापना क्या रे देए एलिम्य उगनी सो साइट ना दिव छे त्यार बाद एनु मुख्यमथक कईयो शे अवे आपने आवा सवालो पन वारम वार पुछाता हो जिल्लो अने एनु मुख्यमथक राज्य अने पात्नगर तो आपने ने और याद राखी शू के सूरत नु मुख्यमथक तो के सूरत पोत जेंब पजमालनु गोद्रा शे नर्मदान्वराल हाज पिपड़ाा से तो आवा बजा जए अलग अलग पड़ता जे मुख्यमत्थक शे एने आपने याद करीले शो सुरत नुख्यमत्थक तो के सुरत नुख्यत्रफड केतलू तो के 45954 किलो मिटर 45954 किलो मिटर पन जो मित्रो तमें विकीपीडिया करो शो तो तम ने तिया केतलू बताव शे? 4598 पन सरकार द्वारा पबलिश थेल पुस्तक ना डेटा ना अधार आपने याद लिदू से 45954 किलो मिटर तियार बाद जाती प्रमाण स्थापना जोई, मुख्यमत्थक जोईू, यानु क्षेत्रफड जोईू, हवे जाती प्रमाण तो पहला मित्रो प्रश्चन यह था बाद जाती प्रमाण एक लेशू, अथ वाने लेगंग प्रमाण तमें क्योगे। तो के एक हजार पुरूशो नी संख्याए, दर एक हजार पुरूशो नी संख्याए, स्त्रिवोनी जै संख्या णा जोई। यह सहाथी प्रमाण स्य भेके सराओ करी है ज्युरोथी भ आते प्रमाण। और साथि नुझाए प्रमाण स्यात्थी प्रमान अध्यूहियोटान मत्प्रमांब्र कैसे गुजिराथ कन न्में सऊलब्रमाण। पर्माण स्य भड़ना 1 &2. D66 युऐ g&b तो आप बालग कोनू जाती प्रमान केटलू भी कतलू आप पात्रेश को जाती प्रमान पूशे को 700 पात्रिश्ट तो हमना जापड़े वाद करी कि पाई जाती प्रमाण एटले दर 1000 पूरूश हो ये स्त्रीवो नी संख्या तो येने कहवाई जाती प्रमाण लिंग प्रमाण त्यार बाद वस्ति गिचता तो पाई सुरतनी वस्ति गिचता गेटले तो के 1336 1336 तो अथी प्रमाण जो हीद दर तो वस्ति गिचता एटले शुँँँँ कि 140 केो 14 किलो मीटर विस्तार मा वस्वाट करता लोकोनी संख्या एने शूं कहवाई वस्ति गिच्ता कहवाई तो केटली से वस्ति गिच्ता तेर सो छो तेर जे आखा गुजरात मां सवथी वदू छे आखा गुजरात मां सवथी वदू छे तो हवेकल में मने जवाब आप हो के गुजरात मां सवथी ओची वस्ति गिच्ता जो सवथी सउथी वच्ति गित ता कया जिल्ला नी छे कमेंट मां तमें जवाब आपशो क्लियर से तो के सउथी वधू कॉनी शूरत जिल्ला नी केटली छे तो कते दर सो चो टेर सउथी वच्छी कया जिल्ला नी दोगच जिल्ञ में केtली से तो और वकेणा वा देखकी सीना और टवां तर भी तपांर सूरत ईखंभी। अनक में कि सार्जले कुल की सूरत म워서 करा देखक्राशने में केमा समार। तो तो पधल जरश हो जेतर साथका के करें दालो में क्ना व॥ दायों के में कास्थ अक्षर ज्माद्रेड हुता है? पुरुष साक्षर्ता केटली से नेवियाशी 0.56 अन्य स्त्री साक्षर्ता केटली से एसी 0.34 अन्य हवे मित्र आयपूशे गामडा नी सिंख्या, क्ये सूरत जिल्ला ना गामडा केटला अशे? गुजरात मा लोकसबानी बैठको केटली? अटो खाले आपने एक जिल्ला नी बाद करी अवे जो आपना आख राज्य नी बाद करी तो आपना राज्य मा लोकसबानी बैठको केटली? सूरत मा केटली शे? बैठको कई कई तो के एक तो सूरत अने बीजी बारडोली? कई कई शे? सूरत अने बारडोली एमा पन मित्रो अगत्य नी माही ती के बारडोली जे बैठक शे? एक शिड्यूल ट्राइब उम्हेदवार ये टले के एस्टी उम्हेदवार माटे अनामत छे? क्या थी बिजो कोई कास्त नो व्यक्ती चुटणी लड़ी शकतो नथी? जो आई या लेक्यू के केटली बैठक तो के 2 सूरत अने बारडोली एमा शो किदू के बारडोली लोकसभा एशिड्यूल ट्राइब एस्टी उम्हेदवार माटे अनामत छे? हवे मैं तमने प्रश्ण पूशो तो गुबाई सूरत माँ बेर शे अपन गुजरात माँ लोकसभानी बैठको केटली छे? तो याद राकी लेजो मित्रो गुजरात माँ लोकसभानी बैठको कैटली इसे? 26 बैठको चे तो हवे सूरत विधान सभानी बैठको केटली? 16 बैठको केटली बैठको? सूरत विधान सबानी ब्याठको केटली इसे सूर ब्याठको तो हव्यत में जवाब आप हो के गुजरात विधान सबानी ब्याठको केटली तो के गुजरात विधान सबानी पिदान सभानी लिझे ऑं 152 कोर से दो तंसर तंसर न उतंग से inner Sunday का बेमेन दो गए depends sama मिट्यों आवे ये ऊडनैंक हो मैंने आं रहा ही का आले तंसवार में बो Lesley 10 तालू काओ छे, केट ला तालू काओ छे 10 तालू काओ छे, कले सूरत चीटी पची तो के ओलपाड सूरत चीटी ओलपाड पशी 84 पची मांडवी महुआ बार्डोली पलसाना मांडवी महुआ बार्डोली पलसाना कामरेज मांग रोल अने उमर पाड़ा उमर पाड़ा जो उमर गाम वलसार नोशे उमर पाड़ा को नोशे सूरत नोशे को नोशे उमर पाड़ा मांडवी सूरत मां पण छे औने बिजे कया जिल्ला मांडवी तालू को छे एनो जवाब तमे कमेंट मां आपशो त्यार बाद महुआ सूरत जिल्ला मां पण छे तो बिजा कया जिल्ला मां महुआ तालू को छे एनो जवाब पण तमे कमेंट मां आपशो અને એક શે માંગ્રોલ તાલુગો આ માંગ્રોલ તાલુકો છે એ બીજા કયા જિલ્લા માં છે એનો જવાબ પણ તમે આપ્શો તો આયા ચાર તાલુકા તો એવા છે કે જે જિલ્લાઓમાં હોએ તો એક સૂરત માં છે તો ઉમર પાડા જવાબ આપ્શો તેયાર બાદ આગળ વાદ કરીએ મિત્રો સરહદ ની તો આ પ્રશ્ણ પણ પૂછા તો રએલો શે કે બાય તો કે ઉત્તરે ભરૂચ અને નરમદા જિલો ઉત્તરે ભરૂચ અને નરમદા જિલો તો કે દખ્ષીને નીચે કે નીચે નોસારી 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 आ ठीला बाबदsmitlaw आपणे याद राख्षप शूरत-जिल्ल मैं . तो जित भाइब राक्षिजू षूरत-जिल्ला नेॹचर्ति सरहतो पर्टो कीक生 डहे ओं首 फिल्न अया है रोरो फेरी शरू थाई श्या वस्तो आखी अलग छे पन त्यां इते बीजा ना विस्तार तो आवेश ने पन अहीं यह थातो नती नर्मदा माती तमें सिद्ध्य सिद्धा सुरत मा जई शको वच्चे बीजा कोई जिल्लम तमार जवन जरूर नती क्लियर से मित्र आटली बाबत आगल वदिये सुरत जिल्ला नो इतियास आपने आ सामनी माहीती जोई तो आ माहीती जे अपने इत्यार सुधी भिना छिए एक खुब उप्योगी से क्याक ने क्याक पूछाती रहेली माहीती साने एमाय तमारे मुनिसिपल कॉर्पोरेशन छे तमारे तो तमाम आकडाकी या महीती पन याद राखवी जोई शे त्यार बाद जोवसे सुरत जिल्ला नो इतियास के सुरत मां प्राचेन समय मां शूँ हतु कोणे शाशान केरूतु वगेरे वगेरे जेवी बाबत के कया कया वन्शो आएवा था केटलो समय शुदी ये श फासान करता दा एना समय मां शूँशु हो ववस्थावो हती कोणे-कोणे सुरत ने लुईटू थू आक्रमनो थाया था पशित्याग्रा थाया ठौय तो ए सत्याग्रा सुरतनी भूमेव उपर केटला थाया था आजा दिनी लडत होय तो ए लडतमा सुरत वासियो ये शु योगदा नाय पूतु अभिवधी बाबतो नी। तो मित्रो सुरत नू प्राचिन नाम सुर्यपूर होवाना पूरावा मले आवेशे। सुर्यपूर होवाना पूरावा मले आवेशे। ये क्या थी मले आवेशे। तोके अशोक ना सौराष्ट्र ना अने मुंबई ना सोपारा ना शिला लेखो मा थी सुरियपूर ने शुकिदू मित्रोय मा लाट प्रदेश नुँ मुख्य नगर के हवा माय वूँछे तोके सुरत नुँ प्राचिन नाम शुँँ हतु सुरियपूर कई रीत अपिड़ू तोके अशोक ना सौराष्ट्र ना शिला लेखो माय अने आ शिला लेखो माय अने आ शिला लेखो माय शुकिदू के सुरत ने लाट प्रदेश नुँ मुख्य नगर गणवा माय वूँँ मेंद प्रश्न थाए कि लाट प्रदेश ए ले शु तो गवैं लाट प्रदेश है ट्ले दक्षिण गुजरात नो विस्तार दक्षेण गुजरात नू विस्तार प्राच्य जमई मां दक्षेण गुजरात ने कया नमती उलक्मा मा आउतू लाट प्रदेश तरीक abolक्मा मा आउतू अने आज सुरत ने लाट प्रदेश नू मुख्य नगर गणवा मा आयोँँशे अशोक ना शिला लेखम त्यार बाद मित्रो इंस्वीसान 1873 मा जे मुंबई राज्य गेजेटियार प्रसिद्ध थयू एमा पन सुरत नो उल्लेक कया नामे थयो सुरियपूर नामे थयेलो जोवा मले छे तो अब्बेय पुरावा मिले आपने एक तो अशोक ना शिला लेखो मा सुरियपूर एवो अने ए सुरियपूर ने लाट प्रदेश नो मुख्या नगर अणे 1873 मा जे मुंबई राज्य गेजेटियार प्रसिद्ध थयू तो एना अंदर पन सुरत नो सुरियपूर तरीके उ तो एनु नाम सुरियपूर पेडियू हशु तियार बाद मित्रो वाद करिवी से क्षत्रप काल अईवो तो ने गुजरातमा तो कि आज शक्षत्रप काल ने अंदर पुषकर्थी नासिक सुधी येटला विस्तार माँ पुषकर्थ तो राजस्थान नो विस्तार शे नास तो महाराष्ट्र नो विस्तार शे तो कि पुषकर्थी नासिक सुधी येटले के एनी वच्षे ना तमाम प्रदेशों मां कोनो शाषन तो क्षत्रप राजवियोनी सत्ता प्रवर्थती हती हवे एमा धक्षिण गुजरात नो ये विस्तार आपनों छे जे लाट पन आनी वच्चे थतो हतो ये विस्तार पन किया आए वो पुषकर्थी नासिक नी वच्चे एटले कई शेकाई मित्रो के सूरत नी अंदर सव प्रथम कोनु शाषन हशे कोनु शाषन हतू सव प्रथम क्षत्रप राजवी वनु शाषन हतू त्यार बाद आगल वाद करिये मित्रो तो के हवे शक्षत्रप आपड़े जे क्षत्रप पुइंच भनों सो एक्षत्रप पुइंच आयों क्या थी तो के क्षत्रप पुइंच निमित्रो भारत मां कूल पांच शाखावो हती कूल पांच शाखावो अने ए मूल मद्य एशियाना क्या थी मद्य एशियानी सीर दरिया नदी शे ए नदीन पट मां आलोको वसवाट करता हता शको क्या वसवाट करता हता तो भाई शको मूल मद्य एशियाना सीर दरिया नदीना प्रदेश मां वसवाट करता हता अने शको नी केटली शाखावो तो के शको नी कूल पांच शाखावो भारत मां अस्तित्व मां हती यह 5 कही कही तो कि演rea मैं एक हती अफगानिस्तानमाँ , बीD 17, शाका हती पंजाबमँ एनी राजदानी कही हती तो कि अल्बैप पंजाब कई हती तक्षिल्हति बीज पंजाबमाँ राजदानी तक्षिल्हति त्यारवा त्रीजी मतुरमाँ मतुरमाँ initiatives महतुथय तो यह नौ क्षत्रपोना कूल बे राज वंचोनी सत्ता जोवा मलेशे, कूल बे राज वंचोनी सत्ता जोवा मलेशे, एमा एक से क्षहरात वंच, क्षहरात वंच, अने बिजो कार्दमक वंच, तो एमा नासिक नो क्षहरात वंच, अने उज्जेन नो कार्दमक वंच, तो आवा बे रा राज वन्ष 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 व किया कि कोई समय शूरत मा क्षत्र पोनु शाषन हसे एलके गुज़रात माहेन Suzanne हसे त्यार मज़्यार नहपन भुमक ना उत्रादीकारी तरीके कोण आवेशे नहपन आवेशे लेके एलके येना वारस तरीके नहपन राजवी असे शाषन मा आवेशे आज़े बुमक नो उत्राधीकारी हतो, अने आजे खशहरात कूल, नासिक नो खशहरात कूल छे, यहनो क सव्थी प्रतापी राजा कौन गणाएं? नह पाने शत्रप शहरात कूल ना सौथी प्रतापी राजा अने एम नी सत्ता काठ्यावार दक्षिन गुजरात मालवा उत्तर कौंकन अने पूने सुधी विस्तरेली हती हवे पेरिपलस नम नो यात्रावा मसे आießen करिली नोंद प्रमाणे आज यह नह पान छे य noun हज यहनी राजदानी कई हती तो कै यहनी राजदानी हती मिना नगर चेह घ्र ना अवेली शे बरूच और उज्जन ने उज्जन वच्छ है अपनो आलनी जह भरूच शे और उज्जन शे तो आनी वच्छे क्यांक मिनानकर नो विष्थार आवेलो अटो अने ए मिनानकर एकोनी राजदानि लेक नहपान नी राजदानी हाती पेरिप्लस प्रमाने तेमनी राजदानी मिनानगर मां हाती भरूच अने उज्जेइन वच्छे त्यार बाद आगर जोवशे मित्रो उज्जेइन नो कार्दमक वंश बस आपड़े नासिक नक ये क्षहरात वंशे शे एमा फक्त आटलीज बाब हतो अब ब्याज राजा वो भूमक अने नहपान एमा भूमक ए प्रथम ख्षत्रप हता जार नहपान ए भूमक न उत्राधी कारी हतो जे ख्षहरात वंश से एनो सवथी प्रतापी राजा हतो अने एनी राजदानी क्या हाती तो के मिना नगर मा परूच अने उज्जेन नी वच्छे बस आटलो डेटा याद राख्षू त्यार बाद उज्जेन ना कार्दम क्वेंश ना शत्रप हतो एमा सव प्रतम कोण आवेशे चाष्टन कार्दम क्वेंश मा पूशे तो कोण आउशे चाष्टन ख्षहरात मा पूशे तो भूमग याद राज़ो भूलाई नै त्यार बाद आवेशे रुद्रदामा प्रतम कोण आवेशे रुद्रदामा प्रतम कि यनु शाशन हतु इंस्वीशन 130 थी 150, केटलू? 130 थी 150 सुधी, आ शाशन गुजरातमा हतु, यनु शाशन तो समग्र भारतमा फ्यलाएलू हतु, पन गुजरातमा केटलू हतु? 130 थी 150 सुधी, कोनू? रुद्रदामा प्रतम, तो के शक्षाशको मा वल्बीना प्रतनी बिरूद मलेलू उपाधी मलेलिक, तो के रुद्रदामा ये सव थी 9 पात्रा शे, के जे समग्र पच्चिम भारतमा तेमनू? शाशन राज्य फ्यलाएलू हतु, इंस्वीशन 130 थी 150 सुधी, तेमने गुजरातमा शाशन केरू हतु, कोने रुद्रदामा प्रतमे, क तो के रहे तो के 130-150 थी 150 थी येन, येने कया कै उपाधी मलेली, तो के महा क्षत्रव, तो ये उपन कही शे, कै कि ये आकुड नो प्रतापी राजवी हतु, अने शाशन क्या आतु, समग्र पच्चिम भारतमा, तेमने तेमने सौराष्ट्र मा सुधर्षन तळावनू समार काम कराईवू, हतु, अने रुद्रदामानो सौराष्ट्र नो सुबो कोण हतो, सुवी शाख हतो, कोण हतो, सुवी शाख, तो आया प्रस्ण भीजो दाए, तो के बै, सुदर्षन तलावनू समार काम कोणे करेवू, कया क्षत्रव राजवी है, तो के महा क्षत्रव सुदर्षन तलाव बंधाय विव कोणे, या दावेश चंद्रगुप्त मोरिय अने येनो सुबो कोण हतो, पुष्य गुप्त वेश्य अना द्वारा शूँ थयू हतु, सुदर्षन तलावनू निर्मान करावामा आएवू, हतु, मित्रो अवे आईया आपड़े प्रश् हतो, पुष्य गुप्त वेश्य, चंद्रगुप्त मोरिय, चंद्रगुप्त मोरिय अनो सुबो कोण हतो, पुष्य गुप्त वेश्य, आपड़े जे रुद्रदामा शे, रुद्रदामा प्रथम शे, एनो सुबो कोण हतो, तो के सुवी शाक, रुद्रदामा नो सुबो क कौन छे सुवी शाख तो हवे तमे मने जवाब आपो के समराट अशोक नो सुबो कौन हतो कमेंट मा जवाब आप शुप आपने हाद लेख समराट अशोक ने एव ददाना ये जुनागड मां अवेला से शिला लेखो, एमां बीजा बन्नेजे शिला लेखो शे एके वा शे प्राकृत बाशामां, रुद्रदामानों शेमां शुद्ध संस्कृत बाशामां देवनागरी लिपीमां लखाएलो छे त्यार बाद अशोक ना सुबानी बाद करिती मित्रो, तो अशोक न सुबो हतो तुशाष्फ, खाण हतो तुशाष्फ, लेर से त्रणे त्रण सुबावो आगल वधिय मित्रो तो के रुद्रदा माएं साथ वाहन वंच ना तो आएक साथ वाहन वंच शे सात वाहन वंच नो जे शाषक हतो जे हतो पुलु मावी वाशिष्ठी पुत्र पुलु मावी तरीके वलखातो तो आ वाशिष्ठी पुत्र पुलु मावी ने बे वखत अरय होतो गेटली वखत बे वखत हरावी ने महाक्षत्रप्नी उपादी धारण करी हती अजे रुद्रदामा अचे मित्रों एने शुकेरू सात वाहन वन्षेना शाषा कता वाशिष्टी पुत्र पूलु मावी यहने बेवकत हराई ओतो अने एटला माटे यहने कई उपदी मली हती महाक्षत्रपनू बिरूद मेलिव हतु प्लियर से अने विश्वसेन यह आ वन् 45-45-45-45 यहन गुप्त राजवी कुमार गुप्त नी सत्ता सूरत माहती कुमार गुप्त नी तो अवे प्रश्णतम देवोपन पुछिले के बाई गुप्त वन्षेना कया शाषके 455 ती 455 यान सुरत पर राज केरू हतु तो जवाब शू आउशे कुमार गुप्त तो हवे तमेक्यो कि वाई गुप्त वंचनी स्थापना कोने करी गुप्त वंचनी स्थापना कोने करी अने कया गुप्त समराट ने भारत नो नेपोलियन तरीके उलखवामा आवेशे आवा प्रश्नों साथे साथे आपने याद राखता देवान तो कि गुप्त वंचनी स्थापना कोने करी श्री गुप्ते करी हती कोने करी हती श्री गुप्ते करी हती अने भारत ना नेपोलियन तरीके कयो गुप्त सम्राट ओल खाए? समुद्र गुप्त विना वगाडतो दर्शेवन समुद्र गुप्त लियर स्याटली बाबतो त्यार बाद मित्रो आगल वाद करिये तो मैत्रक औने सोलंकी वैंश मैत्रक औने सोलंक वैंश गुप्त वैंश नाके या शाषक अता तो के कुमार गुप्त अता 4545 वन्दरम्याद येने सुरत मां शाषन करू त्यार बाद मैत्रक औने सोलंकी कालमा अलग अलग राजा वोये सुरत ना विविद स्थलोये सत्ता स्थापी हती यमा खास आपने बह याद राखवानी जरूर न थी पन डिटेल आपनी नजर समक्ष आपना सांबडवामा एकवर आवी होवी जोई तो यमा हालनू जे मंगली आशे तिया कोण शाषन करतू हतू राजा विजय इसी पशे विशनपूर्मा तो के राम देव अने वासंत पूर्मा राजा विरसिहनू शाषन प्रवर्तमान हतू सुरत शहर में हवे मित्रो गुजरात मां स्वतंत्र सल्तन तो आ बदा काड आपड़ो राजबूत यूग पूरो थाए पशी स्वतंत्र सल्तनतनी स्थापना थाए मुगल काड आवे शे तो आज ये समय गाळा दरम्यान सुरत मां कोनू-कोनू शाषन हशे तो के स्वतंत्र सल्तनतनी स्थापना थाए एना पशी सुरत रांदेर ना हकीम तरीके कोन आईवो थू शेख मलिक के जने कया नामती ओलख मां आवे शे मस्ती खान तो के गुजरात मां स्वतंत्र सल्तनतनी स्थापना पशी सुरत रांदेर ना हकीम तरीके कोन आईवो थू शेख मलिक के जने आपने मस्ती खान तरीके ओलख हिया ची अने आनो उल्लेक्यां जोवा मले तो के मीराते सिकंदरी ग्रंत मां अनि इस भीसन पंदर सवतीर मां तो का मुगल बाजशा अकबर आवे शे अन ॉक्भरशु करेशे सुरत पर चडाई और गुजरात चीतीलिज ये हवे सवथी महत्व कानके आवेशत माशालीत ते राध्पूत युग वयोगियो, स्वतंत्र सल्तनत वही गई, मुगलकाल वयोगियो हवे परस कोन आवे? अंग्रेजो आवे, गुलाम बनावा माटे सव प्रत्म वयापारी को थे एने क्या स्थापी हती? शुरत मा स्थापी हती तो सव प्रत्म मित्रो वारत करिये इसाग सोडसो ने आठ मा यारे सोडसो आठ मा सुरत बंदर भैंदर इसवारत शो अथे आपने नामों चोईशु तो के 1608 मा सूरत बंदर ए इस्ट इंडिया कंपनी ना प्रतिनिधी तरीक्या सवप्रतम कौन आवेशे, कैप्टन होकिन्स आवेशे, कौन आवेशे, कैप्टन होकिन्स आवेशे, और जवाब आप हो, कि आवोकिन्स जी आईवो थे, एक कया जहाज मा आईवो हतो, सौप्रतम कौन आवेशे, सूरत बंदरे 1608 मा, कैप्टन होकिन्स, विलियाम होकिन्स, तो इक कया वहाण मा आईवो हतो, तो के हेक्टर नामना, होकिन्स हे, ए हेक्टर नामना जहाज मा आईवो हतो, और एने पोतानु जहाज क्या लाएंग रू हतो, तो के सुवाली ना दरिया किनारे आपने भाउगोलिक प्रदेशो बन शुँ एमा कर शुग बाई तापी न दिनो उत्तर किनारो एटले सुवाली नी टेक रिएू तो आज ये सुवाली ना दरिया कीना रेशे एने शू किरू हतू पोतानू वहां लाएं गिरू हतू अने जारे होकिंस अईया गुजरात मा एवो स्तूरत बंदर है वो त्यारे कया मुगल समराटनू शाषन प्रवर्तमान हतू तो के जहांगीर नू कोनू हतू बाई एवर्तमान वेशे घानीया अबित्र के कैपक्टन होकिंस ने जहांगीर आवखिंस करवा नी परमीशन आपी नोती। है तो जल भाई जावदे हमारी के दंदा करवा न थी। अमारे आये जए जे व्यागिंसा सा रही के जैए भरो भर्स है अमारे कोई तम्ने आये आये हो आवा देवन थाता नथी। अले शूँ थायू, होकिन्स पासो वयोग्यों। पसी, तो के तेर मा, सोड़सो, तेर मा, कोण आवे से, सर्टोमसरो आवे। आवे। आवे, आवे, लोकों ने खबर हती। ने, भारत सही सोने की चिडियातरी के वळखातो याना जे मरी मसाल आता, मलमल हता, आ बदूजे कापड तू अणा आपनों मरी मसाल हतो यहनी मांग विदेशों मां पन पुष्कल हती। आयां थी थोडोक माल लई जाये, तो एनी अनेक गणी किम्मतों तिया मलती, कारण तो के ए लोकोने आ वस्तुनी जरूर हती, ए ठंडा प्रदेश माँ वस्वाट करता लोकोष, हावे लोकोने तो व्यापार किर्या शिवाय चुटकोनो तो, वोकिंस गयो, येनो भाय एव, ले येनो भाय नो तो, पन क्यावाय अंगरेज, अंगरेज भाय, वोकिंस पशीखोन एव, सर टोमस रो, का सर टोमस रो एशुँ किर्यू मित्रो, जाहांगीर ना पगमा बडी ग्यो, पगमा त्पड़ी ग्यो, काई देश अ, कि बापु तमी रजा आपो तोई ते नो आपो तोई बाकी मारे जावन था तू न थी ए उच के वाए ने तो के सर टोमस रोए चाहंगीर पासे रेश्खु पेरू व्यापार करवानों परवानों मेलेवो अने मित्रों 13 पची इंसमेशन 1663 मां अंग्रे जोई भारत मां सव प्रथम व्यापारी कोठी सुरत खाते स्थापी जिए स्थापी बाई सुरत खाते 1663 मां हवे मित्रों 1665 नी साल आवे शे तो के 1665 मां कईयो शाषा कतो शाह जहा तो के शाह जहाना समय दरम्यान हकीकत खान इसाक बेग जजदी शू नाम चेनू इसाक बेग जजदी जयने आपने कया नामी याद राखी शू हकीकत खान यहने शू केरी होतू मुघल सराई नू निर्मान करे गूँ हतू अना मुगल सराई तमारे बदाने फरज्जत याद राखवानी शाह माटे तो के न्याक तो तमारे इत्तियार सूरत म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन नी कचेरी बेहश अब आपने बदाने खबर छे के शिवाजी महाराजे बे वकत सूरत ने लुट्यू हतु शिवाजी महाराजे के टली वकत लुट्यू बे अवखत एक तो चोड़ सो चोंशट मां और वीजु सोड़ सो सित्तेर मां चोथ उग्रावाना बाहने चोथ एक प्रकार नों टेक्स ह सूरत शहर नानावत तरीके वोलकात तु अने एमने चोथ उग्रावाना बाहने 1967 सित्तेर मां जोथ लूसट लुट्यू बे वकत लुट्यू पार्नेर नी ठेक्री या दवेजर पार्नेर नी ठेक्री उपरे रोकाना था, या माता भवानीन नू हुँं कि युएने मंदि तो प्रश्ण पूस एक शिवाजी महाराजना समय मां अत्वा तो शिवाजी ये ज्यारे सुरत पर आक्रमन केरू लूट चलावी तारे सुरत शहर कया नाम थी वड़क आतू कि त्यारे सुरत शहर ये नानावट करी कियाने वड़क वामा आउतू त्यार बाद आगल वाद करिये मित्रो तो के औरंग जेब कोण आवेशे शाषक औरंग जेब तो कि औरंग जेब ना समय मां सुरत नी अंदर बे धनीक व्यक्तिव किटला बे धनीक व्यक्तिव एक विर्जी वोरा और बीजा भीमजी पारेक कोना समय नी वाद छे भाई अवरंग जेब ना शाषनकालनी कोण एक विर्जी वोरा और बीजो वैश्नव भीमजी पारेक ये बे नगर्षेट जे मां थी बीमजी पारेक है जो आब ये नगर्षेट विर्जी वोरा और बीमजी पारेक एमाना बीमजी पारेक है क्यारे 1645 तेर पंचो तेर मां भारत मां सव प्रथम चाप खानानी स्थापना करी हती 1645 तेर मां भीमजी पारेक है मुंबई मां भारत ना सव प्रथम चाप खानानी स्थापना करी हती अने एनी अंदर सव प्रथम पुस्तक कईू छपाई होतु स्रिम्बभगवत गीता चाप खाना मां आवी हती तेर बाद आगल बाद करी है मित्रो के आपने जे वाद करी शे एमां एक भीमजी पारेक हैंने शूं करी तो अबेके बीज़्ाव्यक्ति वैजा हैंने शूं करी आज खबर पड़ी किया चाल लाइवू कौन करेखर अमीर वर्ग मां पिनू प्रख्यात अतु अत्या तो गम्मेन यह मली जाएने काण के तो में जो बलावन देशत चाले ने तो क्या उपरांच सुरत मां बिजा नगर शेठ वीरजी और आये पहली बार भारत अने गुजरा आपने मुण जावानू नहीं कि यहम तो के स्रिमंत वर्ग नू पीनू शे आपने कोई सामयन्य शीये नहीं पीना तरीके चा अने कौफी शू के रिया प्रचलीत के रिया होवानू केहवाई छे अने और अरंग जेबना समय मात्ते मित्रो एम नीच्या बहन एती जहान आर आपने जहान आराने ज़ागी राप्पाम आवी हती अने ए जिजग्या ए रहता हता ए जिजग्या हालना समय मा बेगम वाडी तरीके के बेगम पूरा तरीके उडखवामां आवे छे अने आ मुगल सराई मां आवे लुजे चिंता मनी पार्ष्वनात जैन देराशर ए हो समय मा अरंग जेबना समय मा बांधवामा आएवु मित्रों मुगल सत्ता धरमियान सुरत फरते दीवाल बनावामा आवी हती जयने शहरे पनाहना मा प्वामा आएवु हतु चे कोई बाहरी आक्रमनों होई एना थी रक्षन मेलाव माटे मुगल समी माशूत विवतु मित्रों अखा शहर फरते दिवाल बनाव माईवी जेने शूना मैपू शहरे पनाव अन येन स्थानिक लोको कया नाम थी ओलत था नाना कोट नाम थी ओलत था परन्तु समय जेता शहर नो विश्तार वदवाल आगयो अन शहरे पनाव नी बहार एटले कि आज ये नानो कोड जे दिवाल बनावी थी एनी बार पन वस्वाट शर विशाल जिग्या मा निर्मान करवा मा आएवू जेने शूना मैपू आलम पना अने चेने लोको कया नाम थी ओलत था ने लोको मोटा कोट तरीके ओलत था तो नाना कोट अने मोटा कोट शहरे पना अने आलम पना आ बाबतो आपने याद राक्विश युत्यार बाद वित् इस भी संग उगरिशोने शातं मा, गुजरात मा, शूरत खाते, जो गुजरात मा, ही खुरत खाते 16 प्रतम, गुजरात मा, शूरत खाते आई-एङन्सी एक भारतिय राष्ट्रिय कोंग्रेस नू अदी वेशन, बरायू हतु, केटलामू अदि इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इंडियन नेशनल कॉंग्रेस क्या रे ओगनी सोने साथ मुझरात ना सूरत खाते भरायू इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इंडियन नेशनल क कॉंग्रेस इंडियन ना अधिवेशन बरायू गुजरात नूँ प्यालू हतु पण इंडियन नेशनल कॉंग्रेस नूँ केटला मो हतु त्रेविश्म अधिवेशन जना अध्यक्षकोन अधा रास्बिहरी गोष्ट अने आज अधिवेशन मा मित्रों कॉंग्रेस ना भागला पेडिया हता त्यार बाद वात आवेशे उगणिसो आड़त्रिश्म आड़त्रिश्मा बार्डोली तालुकाना हरी पूरा खाते कॉंग्रेस नूँ अधिवेशन भरायू हतु और ये केटला मो अधिवेशन हतु बावन मो अधिवेशन अन जना अज्यक्षकोन हता आपना नेताजी बोज अन आ गामडा मा भरायलू इंडियन नेशनल कॉंग्रेस नूँ पहलू अधिवेशन हतु तो के गुजरात मा आई अन्सी नूँ पहलू अधिवेशन कई जिग्याए सूरत मा क्यारे उगणिसो सात मा अन त्यां थ्यू अध्यक्षकोन अता रास बिहारी गोष्ट श द्यक्षकोन अता नेता जे सुभाष्च चंद्र बोज अने गामडा मा भरायलू अने एक कयो विश्तार अतो विठल नगर तरीके ओलकाता गाम्मा कया गाम्मा विठल नगर तरीके ओलकाता गाम्मा कॉंग्रेस नूँ अधिवेशन बरवामा आयगू हतु त्यार बाद बात करवी छे कि सुरत लेथा शे एने आजादिने लड़तमा शोशू आयेपू कि वो फालो आयेपो और शुरत ओले ऐनसे सत्यागर हो तो कि शुरतमा थायतीला lions शत्यागर हो और आजादिने लड़तमा सुरतनी भागीदारी इमां सवुथी महत्वनों होए तो आपने बद्दाने क्याल से 12 डूली सत्यागर तो कि इस विशन 1128 डूली तालू का मा अर थो तो शामा ते तो कि ये जमीन महसूल आकारणी करनार जे कलेक्टर हातो कलेक्टर जैकर अने सेटलमेंट कमिश्णर ये शू करिए जम्मिननी खोटी आकणी करी अने तालूकानू महसुल केटला टका वधारानू विरोध करिने वधारानू महसुल न भरवानो थराव केडरो ये ने बले वधायरू खोटी आकणी करी इशने खरेकर एटलू बुदू महसुल थाए नि पणे वधारो केटलो शूचवो त्रिस्ट का क्यालोकोनी उपज वधी शे तो अवे टेक्स-पने वधुव जोई है तो केटलो केरो वदारों मेसूल, त्रिष्ट का वदाईरू, एटले खेडूत वशू नकी किरू का आपने भरवानू थातू, न तेना, आपने सरकार सामेशू करूँछे, लड़त चला विविशू. अणे अउच्छा आजोईने मित्रो, कुवर जी भाईये, कोने कुवर जी भाईये, नाकर नी लड़त नी जे आगे वानी, कोर न नहीं बरो, एटले नाकर, नाकर नाकर लड़त नी आगे वानी, कोने आपने नकी किरू, सर्दार वल्लब भाई पटेल, खरकर आया सुधी ए स सर्दार नहता, जो आ सत्याग्रह सुधी ए वल्लब भाई पटेल, पर्षी थीशू बनेशे, सर्दार बनेशे, अने मित्रो, एने सफलता पुरुवक, आ सत्याग्रह नू सुकान संबैलियू, जेना कारणे बार डोली सत्याग्रह नी बेहन होई, वल्लब भाई पटेल ने बद्दा ने खबर होई, लोखंडी पूरुष, तो लोखंडी महिला तरीके कोने उळखवाम आवेशे, एनो जवाब तमें कमेंट मां आपशो, हने हवे, बार डोली नी महिला होई ये तो आए पूछे, परन्तु एमा कोई स्पेसिफिक प्रश्ना पूछे लिदो, कि कोन आए, कया व्यक्ति ये, कई महिला होई ये कूछ, तो कि अकोटी गाम ना, बार डोली तालू कानूज गामडू जे, अकोटी गाम, अने एना बिखी बेने, बिखी बेने, सव प्रथमवार वल्लब भाई ने सर्दार तरीके संभोधन केरू, हतु, अब ये वित्रो वाद कर विबार डोली सत्याग्रा पशी, दांडी कूच अने सुरत, क्ये भाई दांडी कूच मां सुरत नूशू का योगदान खरू, तो क्या हाँ, दांडी कूच मां पन सुरत नूँ योगदान छे, तो दांडी कूच क्या रे शरू थाईती, 1903 मां, पन कही तारीक 12 मी मार्च, गांधी जी अने नी साथे रहेला एक कूल मानसोनी वाद तमारे जवाब कमेंट मा करवानों रहेशे गांधी जी ये लिम्बू सीवाई ना तमाम जातना फड़ो नो त्याग करवानों संकल्प केरो गांधी बापू ये की दू? क्या आज पशी आपड़े लिम्बू सीवाई काई लेशू नहीं? अनली फोर लिम्बू पाणी कोई वस्तु लेशू नहीं कोई फड़ फ्रूट खाशू नहीं आपड़े आवो संकल्प कराई जे मलेई खाई लेवाई तो क्या गांवे थी सूरत ना एर्थान गांवे थी आने सूरत नी सरहद मां सभा संभा संभोधन मां अंध कवी हता जोचू अंध कवी हता कौन हतु तो के हंसराज अने एने एक गीत गायू हतु के टोपी वाळाना टोडा उतिर्या गीत कणे गायू हतु अंध कवी हंसराजे अने जना थी सत्याग्रहियोनों जुस्वधायरों हतु अवे दांडी कुछ मा मित्रों सुरत जिल्लानू छेल्लू गां कई हतु कपले था जो एर्थान गां में गांधी जी एशू केरू संकल्प लिदो तो के लिम्बू सिवायना कोई फड़ो अवे आपने लेशू नहीं पन अंतिम गां कई होतु कपले था अने आ गांना लोकोई मित्रों कई नदी पार करावा माटे तो के मिंडोला नदी पार करावा माटे गाडा ने पाणी मा व्यवस्थित गोठवी ने गाडा नो पूल बनाईवो था तो के जितिकने ने सत्या ग्रहियो सरल ताथी मिंडोला नदी पार करी शक्या गांना लो तो आटली बाबोतो मित्रो आपने सुरत जिल्ला ना इतियास नी याद राखिशू। तो आपने सुर्यापूर अने सुर्यापूर अने सुर्यापूर का डाखिश। टापती ओंतू तो जिकाए नहां गाने बिजो नाम पशी तो कि Diamond City, Silk City, हिरक नगरी, Diamond City तरीके उलखवा मा आउतु हतु, त्यार बाद नर्मद नगरी, हवे कभी नर्मद नो जन्म क्या, सूरत मा, तो एना नाम उपर ती सूरत ने कई नगरी तरीके उलखवा मा आवे छे, नर्मद नगरी तरीके, त्यार बाद दिल बहार नग पशी तो कि भारत नू टोक्यो केहवाई, भारत नू टोक्यो केहवाई, पशी तो कि भारत नू एंटवर्प केहवाई, भारत नू टोक्यो अंड भारत ना एंटवर्प तरीके उलखवा मा आवे छे, पशी तो कि फ्लाइ ओवर सीटी, एक साम टा फ्लाइ ओवर आवे ला मलेलू शे, बंद मुबारक तरीके ओलखवामा आवे छे, इरा उद्योग नूँ पाट्नगर तरीके ओलखवामा आवे छे, मक्का बारी त्यां थी मक्का हज करवा यात्रालू ओजे जता हता, एना माटे शू किरूतू ए मुगल बाच्छा होए, वेवस्थापन करावी हती, तो के ए मक्का बारी, एलेके मक्कानू प्रवेश्दवार सूरत केवाई, और सूरत ने बाबूल मक्का तरीके ओलखवामा आवे छे, मक्कानू प्रवेश्दवार और बाबूल मक्का तरीके ओलखवामा आवे छे, त्यार बाद गेटवे ओफ पोर्ट, एलेके हजीरा, ग तो कि ये सूरतना विस्तार हो छे एना भवगोलिक प्रदेश हो छे एक कयो प्रदेश एटले कयो विस्तार सव प्रतम जोवुशे सुवाली नी टेकरी ओ तो आपने इतियास बनता ता त्यारे पन आपने एक वार उल्लक के यो तो के सुवाली नी टेकरी ओ एटले के यो पसी बिजू तो कपै मही थी ढाडर न दीजे शे एना मूख प्रदेश नी वच्चे 30 मिटर करता उंची अने काप थी रचा एली जे करार हो शे एने पन कया नाम थी ओलक को आम आवे सुवाली नी टेकरी ओ अपने याद छे ने इतियास बूली न थी क्या ने यह है मैं है पोतानल पे अने सुवाली न दरिया किनारे कि हो शाते याद रहे है खर ढादी दरिया किनारे un- schaut हे ने तापी न दी नो थी न अऄधा येलिए सुवाली नी टेकरी हो तीयार बाद आगल बात करिये मित्रों तो कि लाट प्रदेश कयो प्रदेश लाट प्रदेश तो कि लाट प्रदेश येटले तो कि मही अने रिवा नदी वच्चे नो दक्षिन गुजरातनो विस्ता मही औने रिवा नदी वच्चे नो दक्षिन गुजरात नो प्रदेश एटले लाट प्रदेश अने टोले मिये लाट प्रदेश माटे लाटी का शब्द प्रयोज्यों कैं नदी मही औने रिवा नदी वच्चे नो विष्टार दक्षिन गुजरात नो विष्टार एटले लाट प्रदेश हंने आज लाट प्रदेश न जुजोई तो कि सुबाली नी ठेकरी हो तो पैं तापी नदी न उत्तर किना रो यह सुबाली नी ठेकरी हो तरीके उलखवामा अउतो हतो त्यार बाद मित्रों हवे जोवी अपने नदियों अंडियों मां जोव प्रतम जोवी शे तापी नदी कै नदी तापी नदी तापी नदी तो के प्रदेश राज्यना बेतूल जिल्ला मा आवेली साथपूरा परवतमारा ना महादेवनी टेकरियों परवत माला कई साथ पूड़ा एनी टेकरी हो कई महादेवनी टेकरी हो अने एम आवेला बेतुल सरोवर माथी जिल्लो कई हो बेतुल रज्य मध्यप्रदेश त्यां थी कई नदी उद्भवेशे तापी नदी उद्भवेशे व्यान के होड़ै तो कुए पूर्वति पस्चिंबच उद्भवेशे एनी शाखा नदी हो कई तो के गीरना वाकूर बोरी वैर अनेर कई कई तो के गीरना वाकूर बोरी वैर अनेर કોણી શાખા નદી હોશે તાપી નદી નિની શાખા નદી હોં હવે બંદ ની વાદ કરીએ મીત્રો तो के तापी नदी पर कोई बंद आवेलो शे तो के आँ बाय तापी नदी उपर शुम आईवो तो के तापी जिल्लामा कयो बंद छे उकाई बंद छे अन्य सुरत जिल्लामा काक्रापार बंद छे आय dependence होआ आवेलो से स उथी मोटु ताकि योधा बंद हमथव कया बंद हो पर काक्रापार बंद मां कया बंद है तोके एक होग कया जिल्लप मां तापी जिल्लप मां सुरत जिल्ल्ला मां कयो बंद काक्रापार बंद बांध मां आफेलो छे, हवे केतला जिल्लाओं मा थी वहे, तो के तापी अने सुरत जिल्ला मा थी, तापी अने सुरत जिल्ला मा थी, अने गुजरात मा क्या थी प्रवेशे, आवेशे क्या थी, मध्य प्रदेश मा थी, गुजरात मा क्या थी प्रवेशे, तो के हरण फाल नाम ना स्थले थी, तापी जिल्लानों निजर तालूको अने ए निजर तालूका ना हरन फाल पासे थी आ तापी नदी एक गुजरात मा रवेशे शे शुरतमावेला डुमस खाते अरब्सागर माधिकों ने मले अरब्सागर्ने, जो नदी समुदरने मॉल्खती नहीं वह थी तो ऑघज मज्य प्रदेश चिल्ल बेतूल वहें के उसे तो अनो वहें से ने पूर्वत थी पस्चेम त्यार बाधी शाखा न दियो तो कि गीर Background वागोयर बोरी वेर और अने और जेवी न दियो कया कया जिल्लाओं माती तो कि तापी और खें फाल नाम नास थले चि glorious फेट गुजढ़रात मा प्रपने टोक कहा तो कि शूरत मा आव정ललो चेए ऑद्या पाशेना दरिया किनारमा अरब सागरमा लंबाई केटली से बाई 752 किलोमेटर तापी नदी नी कूल लंबाई जो आ या कूल लंबाई नी वाच चे कूल लंबाई केटली से बाई 752 किलोमेटर एमा ती गुजरात मा केटली तो गुजरात मा बस सो 24 किलोमेटर केटली से बस्सो चोरस कीलो मेटर क्षित्रफ़न मगज मा चड़ी जै कुल लंबाई गेतली 752 किलो मेटर यह माती गुजरात मा गेतली 224 किलो मेटर हवे आना कीनारे कया कया शहरों आवेला शे आ प्रश्न पन वारम वार पूशा तोई क्या बाई तापी नदीना कीनारे कया कया शहरों आवेला शे तो किक तो सूरत आईवू, निजर आईवू, मांडवी आईवू, उकाई, काकरापार अने कामरेज ता बद्धा विस्तारों कीया आईवा शे तापी नदीना कीनारे खास आपड़े याद राखी रेवानू, सूरत निजर मांडवी, बस, अने कामरेज सूरत निजर मांडवी आणे कामरेज, आचार याद राखी लेशू ता बाद, आगल बाद करिये मित्रों तो तापी नदी शे, येना मुख नी अंदर, मित्रो एक बंदर आवे लूँछे अने बंदर शे मगदल्ला बंदर तो अब प्रस्ण पूशा है के कयो बंदर, ये तापी नदीना मुख प्रदेश्न मां आवे लूँछे तो एनो जवाब आउशमित्रों मगदल्ला बंद त्यार बाद वाद करवी से कीम न दिने तापी नदी क्लियर क्या थे उद्बवे कुल लंबाई के तले आटला पॉइंट याद राखोने क्या थे उद्बवे तो के मध्य प्रदेश राज्यन बेतुल जिल्ला न साथिपुडा परवत माळानी महदेवनी टेकरियो मा थी आवेला बेतुल सरोवर मा थी गुजरात मा क्या थी प्रवेशे तो के हरण फाल नाम ना स्थले थी तापी जिल्ला ना निजर तालुका नूं हरण फाल नाम नू स्थले थे त्यां थी लंबाई केटली तो कबै कुल लंबाई 752 किलो मिटर शे गुजरात मा लंबाई केटली तो कबै गुजरात मा लंबाई 224 किलो मिटर शे तो आप नदी ए नेत्रंग तालूकाम आवेला साथ पूडाना डूंगरों मां जर्ना वाडी गाम पासे तो आप नेत्रंग तालूकाम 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 सहायक नदियों कई तो के टोकरी अने कंटा अब अन्य कोनी सहायक नदी से कीम नदी नी सहायक नदी छे नर्मदा अने तापी नदी नी वच्चे थी आ नदी पसार थाई जो प्रश्ण आओए कुछ है नर्मदा तापी आ जे नदियों निकले ने ये वच्चे थी कई नदी वहे शे त्यार बाद बाद करिये पूर्णा नदी नी तो के पूर्णा नदी क्या थी निकले तो के पिपल नेर पिपल दहाड पिपल नेर ना डुंगरों मा थी सहयादरी परवत मालानू जे पिपल नेर ना डुंगरों मा थी कै नदी निकले पूर्णा अंत क्या थाय तो के वालमी की अने गीरा पुरणा नदी निंगले जेँ तियार बाद कीμ नदी नी लंबाएके एतले 112 किलो मिटर आगल वाद करिया मिद्रो też कि आ नदी पुर्णा नदीना कि नारे कईयु अभियरणी आव meerईलू fakु पूर्णा वन्य जीव अभ्यारेन्य आवेलू छे कै नदी नगीनारे पूर्णा नदी नगीना आ नदी नगीनारे पूर्णा नदी नगीना आ नदी प्राचिन नाम हतु पूर्णीमा पयू नाम हतु पूर्णीमा त्यार बाद अंबीका नदी कै नदी अंबीका नदी क्या फूल डिटेलो कोटाम भी गाम न जो अंतिम स्थान तोका नवसारी जिल्लाना बिली मोरा खाते कोने समाई जैशे शेमा समाई जैशे अरब सागर मां समाई जैशे लंबाई केटली तो लंबाई एक सो चतरिष किलोमीटर और शूरत खाते आ नदी पर कयो बंद बांध मां हो शे मधर इंडिया बंध अवे लह झान्ध नहां लिल्स चेंटा कई नधी से लोगोशेच जिल्ला आवेशाद में हवे आईया एक नोध करीन आई पूश्यमित्रों के दक्षिन गुजरात मा आवेली गुजरात नी कावेरी नदी ये वास्दानी टेक्रिवो माथे निकली अने बिली मोरा नजीक अंबीका नदी ने मले चे कावेरी नदी पन आनिशु थाई गई सहायक नदी थाई गई हवे दक्षिन गुजरात नी अन्तिम नदी काई शे दमन गंगा ये उत्तर थी दक्षिन तरफ वहन धरावती वोई ये दक्षिन गुजरात नी अन्तिम नदी काई तो के दमन गंगा त्यार बाद आगल वाद करवी शे मित्रों आना नदी कीना रनास्तलों ने आ चार नद प्रश्न पूशाय शके तो के नर्मदा नियु वच्चे थी कई नदी निकले नर्मदाने तापी वच्चे थी तो के कीम नदी आवा आमुक मुख महत्वना प्रश्णों शे आपने याद्राखी लेगवाना बाकि महत्यों शोवना नदी के नार ना थलो अने बंधविश में दि थनार्ज ईक शूरत कैंची नदी ना किंआारे तापी नदीमा ऩानदी applaudर च्चे नारे तापी नदी ना किना। अटली बाबतों क्लियर से मित्रों क्याराजा आगल और वाज क्रियर से मित्रों पूल विशय ने कि सूरत जिल्ला में कया-कया पूल आवेला एक तो प्राचिन होपपुल कई नदी उपर तापी नदी उपर होपपुल कई नदी उपर तापी नदी उपर जिल्लों कई उ सूरत हवे ब्रिटिश अपसर नाम पर थी इस विशन अडार सोने सत्यों तेरमा तापी नदी पर बनेल होप पूल एक गुजरात नों सौथी जूनों पूल जो प्रश्णा आपना माटे बनी जाए कि गुजरात नों सौथी जूनों पूल कयो होप पूल क्या रहे बहिन अड त्यार बाद मित्रों तलाव नी बाद करिये तो के गोपी तलाव पूल महत्मनों कयो होप पूल सरदार पूल मक्काई पूल अने विवेकानन्द पूल सौथी जूनों कयो होप पूल त्यार बाद तलाव नी बाद करिये तो के गोपी तलाव आवे लूशे कही जी गया है स सुरत जिल्लामा, गोपी तलाव सुरत जिल्लामा, तो के गोपी तलाव साथे मलिक गोपीनु नाम संकलायलू छे, शोव उलखिया छिए, कि ये नागर ब्रामन हतो, व्यपारी हतो, मलिक गोपी, आ गोपी तलाव किया आवेलू छे, सुरत जिल्लामा, तो के गोपी तलाव सा मलिक गोपी नुँ नाम संकलाईलू छे अने तेनी राष्ट्रिय कार की दिनी शरुवाद सोल मी सदी थी शरु थयेली जे सुरत मा आवीने वश्चा अने गोपी पूरा नाम थी एना नाम पर थी एना गोपी पूरा स्थलपन आवेलू कोना नाम पर थी मलिक गोपी नुँ पूरा आपने येश्मी येद रक्षु गोपी तलाव की आवीवू सुरत जिल्लामा त्यार बाद आगल वाद करिया मित्रो तो बंदरो शेना विशे वाद करवीशे बंदरो विशे निए तेमा सव प्रतम जहुँशे मगदल्ला बंदर कई बंदर मगदल्ला बंदर तो कई नदी तापी नदी ना मुख प्रदेश मा आवेलुशे कई बंदर मगदल्ला बंदर आरसर चा ओल रेडिया आपने आगल करिली थी आ बंदर पर थी ZCL अने ZNFC दबारा रोक फोस्फेट नी आयात करवामा आवे छे चैनी रोक फोस्फ ुज्शा सिमेंट नी प्राइवट जेटियो पनावेली सुरत बंदर मां काप बरात हो आती तेना विकलप मां मगदल्ला बंदर विकसाभामां विकास करवानी गुजरात सरकारे जे निती अपनवी शे येना भाग रूपे हजीरा बंदर नो विकास करवामा भान आ बंदर ना विकास माटे तापी नदीमा हजीरा चैनल वोटर तैयार करवा माँए। आ बंदर ने हजीरा बंदर ने समगर वर्ष दरम्यान ओसा माँए। गुजरात ना त्रण LNG टर्मिनलों पईकिनू ये कई जीगे आएशे हजीरा खाते आवेला LNG टर्मिनल ना विकास माटे पॉर्ट अफ सिंगापोर ऑथोरीटी साथे करार करवा माँए वाचे। त्यार बाद भगवा बंदर के आएवू सूरत माने डुमस बंदर पन कई जीगे आवेलू शे। शूरत जल्लामा आवेलू is त्यार बाद भगवा बंदर पछिन करीव आपने डेरी सूरत जिल्लामां कै की के डेरी सूमूल डेरी क्या आवेली शे। पस़िग्या हो आवेली शे। सूस्वास माा सूमूल ने 4-8 डेरी। त्यार बाद आगल बात करें ये सूरत नी वखनाती वस्तू हो मैस हवे मज़े आवे कि सूरत नी ओलक तो शे ना काई तो येनी वखनाती वस्तू हो कई-कई तो के एक तो जरीक आम वखनाई पशी तो के जर्दोशी वर्क वखनाई तनसाइक आपड सुरत नू वखनाई अने हावती फ्यावरिट पॉंग, खमणी, उंद्यू, खारी, जमाण पाणी आवी जै मोटा माई येमाई भूख लागी वोई अत्यारना समयें तो येम अत्तैक नहीं काई खाई लेवुशे शु वखनाई सुरत नू तो के पॉंग, खमणी, उंद्यू, खारी आने सुरत नू जमाण ये कहवत पण छे न मित्रों कि सुरतनु जमन अने काशीनु मरण परेख्यात छे बनने पर्षोती ब्याल ये बतला मत शुरत जाला भोगवे ईता है मढ़ी ने ये पन सुरत विस्तार खमनी ये पन कोनी वखनाई छे तो मित्रो वाद करवी छे सुरत जिल्लामा न्दृत्यों विशे क्या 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 न्दृत्यों थाई छे क्या क्या न्दृत्यों फ्यामस से प्रख्यात से सुरत जिल्लाना तो क्या मा सवप्रतम वाद करिया मित्रों वाद करवी शे हाली न्दृत क्यों तो के भाई हाली न्दृत क्यों कया जिल्ला मां शे सुरत जिल्ला मां कया जिल्ला मां सुरत जिल्ला मां तो के सुरत अने तापी जिल्ला मां मन्ने जिल्ला शुरत अने तापी जिल्ला ना दूबला आदिवासियो द्वारा करव ઓદો ન્રુત્ય નેટ્લે ન્રુત્કે નુલે નૂ ન૦્રઁત્ત્ય નુથ્રિઘ નુથની નું નુદીત્ય નુદ્ત્ય ન और चित्रों जुर्वा मावे या धबातों उपसावा मावे अने शू थाए तनच्षाए तायार थाए पचिए खानी पीणी नी वाध करिए मित्रों। तो खैवाइग कहवाद छे सूरत प्रफुली थाइजे चटा केदार खाणी पीनी माटे सुरत जानी तू छे अने पॉंक नी रूतु माँ नदी ने सामे काठे उभू थतू पॉंक नगर ए सुरत नू आगवू आकर्शन छे सुरत जाई खमण उन्दियू घारी पॉंक मूसु खावू एक लावो शे अने जाव क्यारे एक तो तुम्हें बजा लावो ले जो जो के तम्हें बजा तो नोकरी मत जावानों शोले तमारे तो दरोजानों लावो लेवानों रेशे खाज भूलाए नहीं त्यार बद अगल वाप किरवीशन मित्रो वाव तड़ाव कूंड अने धोद तो के गोपी तड़ाव क्या आवेलू शे सुरत मा आवेलू शे गवियर तलाव एपन क्या सुरत मा कया कया एक तो गोपी तलाव और विजू गवियर तलाव पची दोध, तो के देव घाट दोध, कयो दोध मित्रो, देव घाट दोध सुरत जिल्लाना उमर पाड़ा तालुकामा आवेलो छे, कया तालुकामा उमर पाड़ा, उमर गाम तालुको कया जिल्ला मा छे मित्रो, कॉमेंट मा जना आवजो, उमर गाम, देव घाट दोध सुर अपने पूछाय अच्छे, तो के मिला आने उच्छाओ, तो के सुरत विशे मित्रों कहवत छे, आठ वार अने नव तेहवार, आठ वार अने नव तेहवार एवी कहवत प्रचलित छे, क्या या वार ओशा अने तेहवार जाजा, वार ओशा अने तेहवार जाजा, तो के सुर पतंग ने कया नामे उलखवा मा आवेशे मित्रों पतंग ने कनकवो तरीके उलखवा मा आवेशे। सुरज जिल्ला ना मांगरोल तालुका मा रामपर गामें। मेलो भराई छे, हवे मित्रो गुजरात मां केटला मेला भराई, ए बेजिक प्रश्ण छे, तो के गुजरात मां 500 थी पन वदू मेलावो भराई, 1521 चेटला मेलावो गुजरात राज्य मां भराई छे, एमाना सवती वदू मेलावो गया जिल्लामा भराई, सुरत जिल्लामा, केटला भराई, 119 मेलावो, पन मांगरोल तालुकामाजे आदा पिर्नो मेलो भराई, ए हिंदु मुस्लिम एकता साथे जोडायलो मेलो भराई, हवे, सवती वदू मेलावो कया, सुरत जिल्लामा, केटला 101 गण साथे, तो कमेंट मा जवाब आप जो, सवती वदू मेलावो, सवती वदू मेला कया जिल्लामा भराई, कमेंट मा जवाब, आप शो, सवती वदू मेला, सुरत जिल्लामा, सवती वदू मेला, सुरत जिल्ला तह questão करें, इसलिए हैं, सहेुआ हुआ है और वकेमियाल मादें, अग hall दिक गोली मारemi का दो आपकी सेता वुराय। आवेक एक मेलो आवे ने, गोल गधेडानु मेलो, पसि गोली गढ़नों मेलो, जो गोल घडी अने गोली गढ़, आबन्ने मेला क्यां बराई, सुरत मा बराई, पसि वसंत उचव, वसंत नू उचव, तो के सुरत जिल्ला ना जे गामित अधिवासी हो छे, ए धर्तिने 9 मेड़ो, मी यां बावानों मेड़ो, तो बद्दा मेळाक या जिल्लामाँ पराए मित्रो सूरत जिल्लामा पराए которой आ वादकरी मित्रो है आपने सूरत जिल्लामा सांस्कृतिक वार्सा नी, और हैं मित्रो:「 सूरत नी सहित्यक भाबतो। रतना 不 Minneapolis 7-0-9-0-0-10-0-0-2-0-0-2-0-0-0-1-0-0-1-0-0-0-0.2-0-0-0.0-0-1-0-0-0-0-0-0-1-0-0-1-0-0.0-2.0-2-0.0-0-1-0-0-1.0-0-1-0.0-1.0-1-0-2.0-0-3.0-1-0.1-0-2.0-0.2-0-0-0.1-0-2.0-1-0.2-0-1-0.0-0.2.0-0-1-0.2-0.1-0. नर्मद, तो यहनु पूरु नाम्शू हतू नर्मदा शंकर लाल शंकर दवे, नर्मदा शंकर लाल शंकर दवे, माता कोण हता यहना, नव दुर्गा गवरी, पिता लाल शंकर दवे, माता नव दुर्गा गवरी, यहनु उपनाम्शू, तो यहनु प्रेम शोरिय, उपनाम् बिरुदो अप्पम एवा हता तो एक तो निर्भय पत्रकार निर्भय पत्रकार एटले कौन नर्मद पची सुधारानो अरून सुधारानी सवार सुधारानो अरून पची गुजराती गज्यनो पिता नर्मद ने शुके वाई गुजराती गज्यनो पिता यना ती एक सुधा युगनी शरुवाद थै गुजराती गज्यनों पिता नव युगनों प्रहरी तरीक एवलखवा मावेना नव युगनों प्रहरी विरूद कोने आयपूतु याने नर्मदने रावी पाठके पसी अर्वाची नोमा आध्य तो ये कोने कि दूतु कने यालाल मुन्षिय पसी नव युगनों नंदी एव कोने नाम आयपूतु उमा शंकर जोशी है आ नाम बदा नर्मदने मलेला शे और आ व्यक्तिव येने नाम आपनार शे नव युगनों नंदी पसी गुजराती काविय नवकानु सुकान फेर्वी नाखनार कोने गिदू विश्व नार तो आ नर्मकोष गुजराती भाषानों सवप्रतम कोष कयो कोष नर्मकोष तियार बाद 4864 मा क्यारे 4864 मा कयो तो के डांडियो सामी एक कोणे शरू गिरिवतु नर्मदे अडार सो ने एक कावन महा मन्रली मलवाती थतालाब गुजराती भाषानों प्रतम निबंद छे कोणे आएपो नर्मदे जो गुजराती भाषानों सो प्रतम कोश कयो नर्मकोश कोणे रची येता आता है ना नर्मद गुजराती भाषानों प्रतम निभन का यो मनली मलवाती ततालाब यारे अडार सो एक कावन मलेके तो कोने नर्मदे नर्मदनु प्रतम लगन कोनी साथे गवरी साथे बिजू लगन दाही गवरी साथे ने त्रिजू लगन नर्मदा गवरी नामनी विदवास्त्री साथे था योगतु ગૌ઼ુરી ડાહી ગૌ઼ી જૌરે દાહી ગૌરમ્દ્રી गુજ્રાથમ આતમ કથા મારી હકિકટ યે પણ गुजराती साहित्य मंडल नाम्ती स्थापना करवाम आवियती। चे नर्मद साहित्य सबाँ शे यने प्यलकाया नाम्ती उलक़नों आवती ये ती गुजराती साहित्य मंडल। त्यार बाद इस विशन उगणी सो चालिस थी दर पाच वर्षे नर्मद सूरन चंद्रक एनायत करे शे अने आवो नर्मद सूरन चंद्रक सव प्रधम कोने आपपाम आएवो तो जोतिन्दर दवेने आपपाम आएवो जो गुजराती साहित्य मंदल नाम थी कई साल मा स्थापना से उगणी सो त्रेवेश मा तोके आने नर्मद साहित्य सभा नाम क्यारे मिल्यू उगणी सो चालिस मा उगणी सो चालिस थी एने शू किरू भाई तोके दर पाच वर्षे नर्मद सूरन चंद्रक सव प्रधम कोने मिलो जोतिन्द्र दवे ने सुरतनी भूमिया आकेला छे त्यार बाट सामाजी क्षेत्र बाद करिये तो मीत zw तूर्गारह्म म्हथता जीवा अंभु भाई पुराणी सामार सेवको पन सुरतनी भूमिया आपनने आए पाशे त्यार बाट पत्रकारत्व क्षेत्र बाद करोग तो फर्दुन जी, मर्जबान, भीमजी, पारेक, अने हित्यैंद्रभाई देश आई कि ये गुजरात ना पूर्व मुख्य मंत्री हता। सूरत जिल्ला नो इतियास, सूरत जिल्ला नी भुगोल, सूरत जिल्ला नो सांस्कृतिक वार्शो अन साथिन साहते सूरत जिल्ला ना अगत्यना सहित्य करो, सूरत जिल्ला ना रतन दिवडावो विशे नो पन आपने कंप्लेट अभ्यास करीली दो शे मित्रो वीडियो थोड़ो लांबो थयो होशे पन चिन्ता करवानी जरूर नती खुब जुपयोगी मही ती छे अण यहमाय आवनर्या 26 तारिक नी MPSW सुरत म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन द्वारा लेवानार परिक्षामा आ खुब जुपयोगी थे शे मित्रो एतला माटे आ वीडियो नी लिंक ने तमे तमारा मित्रो सुधी मैक्सिममम शेर करशो आ वीडियो नी लिंक ने मैक्सिममम शेर करजो जेथी करीने तमारा मित्रो पन आ जिल्लानों लाभलेई शके साथे मित्रों तमने वीडियो बिमो होए तो लाइक करवानू भूलवानू नती अवाज अन्य तमाम परदात्मक परिक्षाने लगता वीडियो माटे मित्रों तमें युवा डिजिटल क्लास अथो युट्यूब चैनल युवा करियर एकेडमी ने सब्सक्राइब करवानू साथे लाइक शेर करवानू पन भूलशो नहीं मलिय मित्रों एक्स टाइम एक नवा वीडियो साथे त्यां सुधी मां मस्त तयारी करो नोकरी मेलव स्वस्थ ने तंदुरस्त रहो जय हिन जय भारत